A very good morning to all of you और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से दो बड़ी डेवलपमेंट्स, दो बड़ी खबरें निकलकर सामने आई हैं। पहली जो हमने ऑलरेडी आपके साथ ब्रेकिंग न्यूज के जरिए शेयर भी करी कि भाई न्यूजीलैंड का जो 15 मैन स्क्वाड है वो अनाउंस हो गया है। उसमें एजाज पटेल हैं, सेंटनर नहीं है, विलियमसन और वॉटलिंग दोनों के दोनों अवेलेबल हैं। तो न्यूजीलैंड के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो अच्छा बूस्ट है। लेकिन जो दूसरी डेवलपमेंट आई है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का जो अगला साइकिल है और उसमें किस तरीके से नियम रहेंगे, क्योंकि पिछले साइकिल में हमने देखा था कि लगातार जो है पॉइंट सिस्टम पर सवाल उठे थे, तो उस पॉइंट सिस्टम में बदलाव है, साथ ही साथ दो बदलाव और हैं, तो तीन टोटल बदलाव हैं जिन पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो पहला बदलाव जो है कि पॉइंट सिस्टम में क्या चेंजेस हुए हैं। अब हर एक टेस्ट मैच के लिए कुछ पॉइंट्स रहेंगे। जैसे पिछले साइकिल में हमने देखा था कि बड़ी डिबेट थी कि भाई दो टेस्ट मैचों की सीरीज है उसके लिए भी 120 पॉइंट्स और पांच टेस्ट मैचेस की सीरीज है उसके लिए भी 120 पॉइंट्स। स्टुअर्ट ब्रॉड ने सवाल उठाया था और साथ ही साथ बहुत ज्यादा खिलाड़ियों ने, दिग्गजों ने इस पर बात करी थी। तो अब यह कर दिया गया है कि आपकी जो हर एक सीरीज है उसके लिए हर एक टेस्ट मैच का सीरीज वही रहेंगी, छह, छह टोटल मिलाकर तीन होम तीन अवे। लेकिन जो बदलाव है वो ये रहेगा कि भाई हर एक टेस्ट मैच के लिए एक जो है पॉइंट्स रहेंगे और वो सारे जितने भी अलग-अलग सीरीज हो रही है उनके लिए बराबर रहेंगे। पॉइंट बटेंगे कैसे, बटने का आधार सेम रहेगा जो बाद में हमने देखा था कि आईसीसी ने लागू किया था, जो था कि भाई परसेंटेज ऑफ points वन, आपने कितने पॉइंट्स के लिए कॉन्टेस्ट किया है और कितने पॉइंट्स उसमें से जीते हैं। जो पहले का सिस्टम था, जो ओरिजिनल सिस्टम था इनका कि भाई 120 के पॉइंट्स रहेंगे और उसमें से आपको जीतने पे जो पॉइंट्स मिलेंगे उसके बेसिस पर स्टैंडिंग्स रहेगी, उसको खत्म कर दिया गया है, जो पिछले साइकिल में आधे में कर दिया गया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट बदलाव है जो सभी क्रिकेट फैंस और सभी जो एक्सपर्ट्स हैं, फॉर्मर क्रिकेटर्स हों या फिर करंट हो, उन सब ने इस पर बात करी थी। अब आते हैं जो अगला बदलाव है, दूसरा बदलाव। दूसरा बदलाव यह है कि काफी लोगों ने यह भी बात करी कि भाई वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के जो साइकिल में है उसका पूरा साइकिल कंप्लीट होने पर जब फाइनल में टीमें आमने सामने आती हैं तो वहां पर बेस्ट ऑफ थ्री किया जाए। तो उनसे पूछा गया, आईसीसी की जो सीईओ हैं जेफ एलार्डिस, उनसे ये पूछा गया, तो उनका इस पर यह कहना था कि भाई जिस तरीके से इंटरनेशनल कैलेंडर पैक रहता है और आप फिर ये नहीं कर सकते क्योंकि पता नहीं है कि कौन सी टीम फाइनल में आ रही है, तो उस लिहाज से कि आप एक विंडो बना पाओ लगभग एक महीने का जिसमें टाइम निकालो और जिसमें तीन टेस्ट मैचेस हों। उन्होंने कहा कि वो भी चाहेंगे बट ये रियलिस्टिक नहीं लगता, इसीलिए। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि भाई ये भी एक बड़ी अच्छी चीज़ है कि आप आकर पूरा साइकिल खेलते हो और सिर्फ एक मैच होता है जहां पर आप डिसाइड करते हो कि चैंपियन कौन है। तीसरा जो अहम बदलाव है, वहां पर उनसे पूछा गया कि भाई कि जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल को लेकर जो बात निकलकर सामने आई है कि क्या जो ड्रॉ का जो आप एक आखिरी फैसला ड्रॉ भी है कि ड्रॉ या टाई होने पर शेयर की जाएगी, तो उससे आप कितना इत्तेफाक रखते हैं, क्या उसमें कुछ बदलाव चाहते हैं? तो उस पर उन्होंने कहा कि भाई क्योंकि हमने जो है कि पांच दिन होंगे, साथ साथ एक रिजर्व डे दे रखा है कि अगर बारिश की वजह से मैच होता है ऐसी कोई चीज हो, और क्योंकि उन्होंने कहा कि भाई टेस्ट क्रिकेट में आप देखिए हिस्ट्री में उठाकर कि ड्रॉ का भी एक महत्व होता है, ड्रॉ भी एक रिजल्ट रहता है, तो उन्होंने बोला कि भाई हमारा अभी ये मानना है कि जैसे ड्रॉ की एक पॉसिबिलिटी है, ड्रॉ जो एक रिजल्ट है वो एक बिल्कुल ठीक है और उसके अकॉर्डिंग अगर आपकी जो है चैंपियनशिप का फाइनल ड्रॉ होता है तो दोनों टीम्स डिजर्व करती हैं वो चैंपियन बनना और ट्रॉफी जो है शेयर होगी। साथ साथ ट्रॉफी के साथ आपको पता है कि नया एक एडिशन ये भी है कि जो प्राइज मनी तो है ही है, साथ ही साथ वो वर्ल्ड की बेस्ट टेस्ट टीम कहलाई जाएगी, टेस्ट का एक तरीके से वर्ल्ड कप जीतेगी क्योंकि टेस्ट मेस उनके नाम आएगी। तो ये थे जो हमने बात करी आपसे तीन अहम बदलाव जो डब्ल्यू टेस्ट, जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है, माफ कीजिएगा WTC, उसका अगला जो साइकिल है 2021 से 2023, उसमें आपको जो नए बदलाव देखने को मिलेंगे। उसमें पॉइंट सिस्टम मैंने आपको बताया और ड्रॉ होने पर अगेन शेयर ही होगी ट्रॉफी और बेस्ट ऑफ थ्री फाइनल क्यों पॉसिबल नहीं है। तो वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और Sports Yaari को Subscribe करें।